YouTube channel PARIKSHA SAHPATHI में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Good evening to all of you. मैं रितु। चलिए बच्चों, जैसे कि आपको पता है, हम जो अपनी तैयारी कर रहे हैं EMRS library की हम प्रिपरेशन कर रहे हैं, तैयारी हम कर रहे हैं, library की तैयारी कर रहे हैं EMRS में। तो इसमें सबसे पहले तो अगर आपको ओल्ड पेपर, जितने भी आपको ओल्ड पेपर मिले, ओल्ड पेपर आप अपने library से रिलेटेड जितने ओल्ड पेपर आपको मिल रहे हैं सारे आपको करने हैं। जितना ज़्यादा आप ओल्ड पेपर कर लोगे उतना आपके लिए बेनिफिट मिलेगा आपको एग्जाम में। तो इसमें आपको अगर आपको ओल्ड पेपर की चाहिए तो ओल्ड पेपर जो है साइट पर आपको जो बुक बनाई हुई है आपको ओल्ड पेपर के लिए, इसमें आपको जो बुक में मिलेगा kvs की आपको बुक मिल जाएगी, ओल्ड पेपर वाली dsssb की आपको मिल जाएगी। इसके साथ साथ आपको राजस्थान वाली बुक आपको मिल जाएगी ओल्ड पेपर की, और राजस्थान के साथ साथ ugcnet वाली ओल्ड पेपर की बुक आपको मिल जाएगी। ये सभी बुक आपको साइट पर मिल जाएगी। इसके साथ साथ आपको जो पेपर करने हैं, एनवीएस के पेपर आपको करने हैं, इसरो के पेपर आपको करने हैं, और जो अदर आपके जो library से रिलेटेड जितने भी पेपर होते हैं वे सभी पेपर आपको निकालने हैं एक बार आपने करने। और ये सभी जो पेपर आपको बताए गए ये सारे के सारे पेपर आपको साइट पर मिल जाएंगे। कुछ बुक जो है हंड्रेड रुपीज़ में है और कुछ जो पेपर आपको मिलेंगे वो थर्टी रुपये में आपको मिलने वाले हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। EMRS की अगर आप अच्छे से तैयारी करना चाहते हो तो ओल्ड पेपर आपको परचेज़ करने होंगे, और जो क्लासेस आपको मिल रही है वो क्लास आपको डेली करनी होगी। चलिए अब हम अपने जो हमारा टेस्ट चल रहा है ट्वेंटी क्वेश्चन का आपका डेली जो टेस्ट हो रहा है उस टेस्ट की ओर बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन जो हमारा टेस्ट का, कौन सा पुस्तकालय संयुक्त राष्ट्र संघ के एक न्यासी पुस्तकालय के रूप में काम करता है? Option A Delhi public library, option B Connemara public library, option C Kerala राज्य central library, option D Karnataka राज्य सेंट्रल library. तो राइट आंसर क्या है क्वेश्चन फर्स्ट का? करेक्ट आंसर आपको बताना है। दस सेकंड का टाइम मिला है, जल्दी से अपना उत्तर बताइए। क्वेश्चन फर्स्ट का करेक्ट आंसर क्या है? चलिए आपको जो टाइम है वो समाप्त होने वाला है। राइट आंसर है इसका Delhi public library, option A correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड, किस प्रकार के पुस्तकालयों में बकाया प्रभार आय का अतिरिक्त स्रोत होता है? ऑप्शन ए अकादमिक, ऑप्शन बी विशेष, ऑप्शन सी सार्वजनिक, ऑप्शन डी ये सभी। दस सेकंड का आपको टाइम दिया गया। क्वेश्चन सेकंड का करेक्ट आंसर क्या होगा? दस सेकंड आपको मिली है, जल्दी से अपना उत्तर बताइए कि किस प्रकार के पुस्तकालयों का बकाया प्रभार जो आय का अतिरिक्त स्रोत है, सोर्स होता है, वो क्या होता है? तो सोर्स जो होता है वो अकादमिक यानी अकेडमिक। क्वेश्चन सेकंड का ऑप्शन है अकेडमिक, इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, पुस्तकालय जो समाज के सभी सदस्यों की उम्र और लिंग में भेद के बिना सेवा करता है। ऑप्शन ए शैक्षिक पुस्तकालय, ऑप्शन बी सार्वजनिक पुस्तकालय, ऑप्शन सी राष्ट्रीय पुस्तकालय, ऑप्शन डी विशिष्ट पुस्तकालय। दस सेकंड आपको दी गई है आंसर बताने के लिए। क्वेश्चन थर्ड का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो library जो समाज और सोसाइटी के सभी मेंबर की जो उम्र और लिंग में बिना भेद किए उसकी सेवा करता है, तो वो कौन सा है? वो आपका है सार्वजनिक पुस्तकालय, जो पब्लिक library. क्वेश्चन थर्ड का right answer option B public libraries correct होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्थ, किसमें उपयोगकर्ता के सर्वेक्षण सबसे उपयोगी है? तो कौन से में, यानी जो उपयोग करता है, जो यूजर्स है, उसमें सर्वेक्षण सबसे उपयोगी है। ऑप्शन ए विशेष पुस्तकालय, ऑप्शन बी सार्वजनिक पुस्तकालय, ऑप्शन सी शैक्षिक और विशेष पुस्तकालय, ऑप्शन डी विश्वविद्यालय पुस्तकालय। दस सेकंड का आपको टाइम दिया गया है क्वेश्चन फोर्थ में। तो कौन से यूजर्स है जिसमें सर्वेक्षण जो होता है वो सबसे उपयोगी है, सबसे उपयोगी है? तो क्वेश्चन फोर्थ का, तो इसमें राइट आंसर आपको बताना था। दस सेकंड आपको खत्म हुई, इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है सार्वजनिक पुस्तकालय, पब्लिक लाइब्रेरीज करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, ugc से शैक्षिक पुस्तकालयों के लिए प्राप्त अनुदान को क्या कहा जाता है? जो प्राप्त अनुदान है उसको पूछा गया कि क्या कहा जाएगा। ऑप्शन ए नियमित अनुदान, ऑप्शन बी तदर्थ अनुदान, ऑप्शन सी योजना अनुदान, ऑप्शन डी अनियमित अनुदान। दस सेकंड आपको दी गई है, जल्दी से अपना उत्तर बताइए। क्वेश्चन फिफ्थ का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो ugc की जो फुल फॉर्म होती है वो होती है यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन। चलिए, इसका जो दस सेकंड थी आपके क्वेश्चन फिफ्थ की खत्म हुई। राइट आंसर इसका ऑप्शन बी तदर्थ अनुदान राइट होगा, ऑप्शन बी करेक्ट है, तदर्थ अनुदान। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स्थ, भारत के पुस्तकालय कानून के अनुसार भारत में सार्वजनिक पुस्तकालयों के जो निदेशक है, जो डायरेक्टर है, वो कौन है? ऑप्शन ए राज्य स्तर पर मुख्य कार्यकारी अधिकारी, ऑप्शन बी प्रधानमंत्री, ऑप्शन सी राज्य के राज्यपाल, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। दस सेकंड आपको मिली है। क्वेश्चन सिक्स का करेक्ट आंसर क्या होगा? दस सेकंड में आपको आंसर बताना है। चलिए, आपका जो टाइम है वो बहुत स्पीड से आपका चल रहा है। आपका जो टाइम है चलिए वो अब खत्म हुआ। क्वेश्चन सिक्स का राइट आंसर है आपका ऑप्शन है राज्य स्तर पर जो स्टेट लेवल पर जो मेन जो कार्यकारी अधिकारी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत में विकास के रूप में सार्वजनिक पुस्तकालय का शुरुआती आंदोलन आरंभ हुआ था, तो कब आरंभ हुआ था? Option A Delhi, option B Kolkata, option C Baroda, option D Pune. दस सेकंड का आपको समय मिला है। क्वेश्चन सेवन का करेक्ट आंसर क्या होगा?
चलिए आपका जो टाइम था वो समाप्त हुआ। राइट आंसर है इसका option C Baroda. Question number seven का option C Baroda correct answer है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question eight, Khuda Bakhsh Oriental Public Library is located है। जो खुदा बख्श ओरिएंटल सार्वजनिक जो पुस्तकालय है वो कहाँ पर स्थित है? तो कहाँ पर वो सिचुएटेड है, स्थित है? Option A Ujjain, option B Patna, option C Ahmednagar, option D Ranchi. तो कहाँ पर वो स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दस सेकंड का आपको टाइम मिला है, जल्दी से अपना उत्तर बताइए। क्वेश्चन एट का करेक्ट आंसर क्या होगा? ये क्वेश्चन वही है जो आप प्रिपेयर यानी पहले से आप पढ़ते आ रहे हैं, जो आपको क्लासेस में पढ़ाया गया है उन्हीं से आपका टेस्ट लिया जा रहा है। क्वेश्चन एट का राइट आंसर जो है आपका पटना है, option B Patna correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question nine, In India, number of public libraries have the privilege of legal deposit of Act of 1954 are. Bharat में उन्नीस सौ चौवन के लीगल डिपॉजिट अधिनियम का प्राधिकार डैश संख्याओं के सार्वजनिक ग्रंथालयों को है। ऑप्शन ए चार, ऑप्शन बी तीन, ऑप्शन सी पाँच, ऑप्शन डी दो। दस सेकंड का आपको टाइम मिला है क्वेश्चन नाइन का करेक्ट आंसर बताने के लिए। तो इसमें जो उन्नीस सौ चौवन की बात की गई है तो इसमें जो लीगल डिपॉजिट का जो प्राधिकार था वो क्या था? तो लीगल इसमें अधिकार इसमें पूछा गया है, तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन बी थ्री, थ्री इसका करेक्ट आंसर होगा। तीन जो है इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन। क्वेश्चन टेन में पूछा गया है financial allocation made to university library for purchase of furniture and equipment usually comes under the budget head. विश्वविद्यालय के पुस्तकालयों में फर्नीचर तथा अन्य उपकरणों के उन्हें उपकरणों को खरीदने सामान्यतः इस बजट शीर्ष के तहत होती है। ऑप्शन ए रिक्वायरिंग ग्रांट आवृत्ति अनुदान, ऑप्शन बी एंडोमेंट स्थायी निधि, ऑप्शन सी एनुअल ग्रांट वार्षिक अनुदान, option D non recurring agent अनावृत्ति अनुदान। दस सेकंड का समय आपको दिया जा रहा है, जल्दी से अपना उत्तर बताइए। क्वेश्चन टेन का करेक्ट आंसर क्या होगा? दस सेकंड मिली है, जल्दी से अपना आंसर बताइए। चलिए आपका जो टाइम है वो समाप्त हुआ। क्वेश्चन टेन का जो करेक्ट आंसर है इसमें आपका है नॉन रिक्वायरिंग ग्रांट अनावृत्ति अनुदान, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eleven, which department of the government of India deals with public libraries. Bharat सरकार का कौन सा विभाग सार्वजनिक पुस्तकालयों से संबंधित होगा? Option A ministry of HRD मानव संसाधन विकास मंत्रालय, option B ministry of cultural affair सांस्कृतिक कार्य मंत्रालय, option C department of primary education प्राथमिक शिक्षा विभाग, option D department of science and technology विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग। दस सेकंड का आपको टाइम दिया जा रहा है। क्वेश्चन इलेवेंथ का करेक्ट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ का करेक्ट आंसर आपको बताना है। दस सेकंड इसमें मिली है।
चलिए आपका जो टाइम था वो समाप्त हुआ। राइट आंसर है इसका मिनिस्ट्री ऑफ कल्चरल अफेयर, सांस्कृतिक कार्य मंत्रालय, ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 12, internet public library is being mention by. Internet public library निम्नलिखित के द्वारा प्रदत्त है। Option A Drexel University, option B University of Arizona, option C Massachusetts Institute of Technology, option D University of Michigan. 10 second आपको मिली है क्वेश्चन 12 का। यह क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 10 सेकंड दी गई है, जल्दी से अपना राइट आंसर बताएं। क्वेश्चन नंबर 12 का करेक्ट आंसर क्या होगा? चलिए इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन है ड्रेक्सेल यूनिवर्सिटी। कौन सी यूनिवर्सिटी है? ड्रेक्सेल यूनिवर्सिटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 13, DOAJ विश्व के सबसे बड़ी मुक्त पूर्ण टेक्स्ट, पूर्ण टेक्स्ट और गुणवत्ता नियंत्रित वैज्ञानिक एवं शैक्षिक पत्रिका शब्दकोश किसके द्वारा परिचालित है? Option A Stanford University, option B Library of Congress, option C Lund विश्वविद्यालय, ऑप्शन डी OCLC। 10 सेकंड का आपको टाइम मिला है। क्वेश्चन नंबर 53 का जो राइट है, क्वेश्चन नंबर 13 का, सॉरी क्वेश्चन 13 का करेक्ट आंसर बताना है। 10 सेकंड आपको मिली है। चलिए इसका जो राइट आंसर है आपका ऑप्शन सी है लुंड विश्वविद्यालय, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 14, भारत सहित अनेक विकासशील देशों में सार्वजनिक पुस्तकालयों के विकास के आधार the UNESCO public library manifesto 1949 का संशोधन किस वर्ष में हुआ था? तो किस वर्ष में संशोधन किया गया है? ऑप्शन ए 1984, ऑप्शन बी 1991, ऑप्शन सी 1994, ऑप्शन डी 2004। 10 सेकंड आपको दी गई है, जल्दी से अपना उत्तर बताइए। क्वेश्चन 14 का करेक्ट आंसर क्या है? क्वेश्चन नंबर 14 का करेक्ट आंसर क्या होगा? चलिए राइट आंसर है इसका 1994, 1994 करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी। तो इसकी जो डेट थी वो थी आपकी 29 नवंबर 1994। कहाँ पर? पेरिस में। कहाँ पर हुआ था ये? पेरिस में हुआ था, पेरिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 15, इनमें से क्या विशेषता पुस्तकालयों में एक संकल नहीं है? ऑप्शन ए संगठन के भीतर उत्पन्न हुई सूचना जैसे शोध रिपोर्ट, कार्य दस्तावेज, समाचार पत्रिका, बिक्री साहित्य आदि। ऑप्शन बी पुस्तकों, पत्रिकाओं, रिपोर्ट आदि में उपलब्ध प्रकाशित सूचना। ऑप्शन सी यात्रा सूची, हास्य पुस्तकें, कला पुस्तकें, जीवनी, काल्पनिक आदि जैसी हल्की पठन सामग्री का ब्राउजिंग। ऑप्शन डी बाहरी सूचना अर्थात संगठन के बाहर उपलब्ध स्रोतों से एकत्रित सूचना। 10 सेकंड आपको मिली है। क्वेश्चन 15 का करेक्ट आंसर क्या होगा?
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का राइट आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन फिफ्टीन का करेक्ट आंसर क्या है? चलिए आपका जो टाइम था वो समाप्त हुआ। राइट आंसर है इसका यात्रा सूची, हास्य पुस्तकें, कला पुस्तकें, जीवनी, काल्पिक आदि जैसी हल्की पठन सामग्री का ब्राउजिंग। ऑप्शन सी करेक्ट है। क्वेश्चन फिफ्टीन का ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सूचना कौशल मॉडल किसने विकसित किया था? जो सूचना का कौशल मॉडल है वो किसने डेवलप किया था? Option A UGC, option B SCONUL, option C INFLIBNET, option D DRTC. दस सेकंड आपको मिली है, जल्दी से अपना उत्तर बताएं। जो सूचना का ये क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट आपका क्वेश्चन है। तो जो इन्फॉर्मेशन यानी सूचना कौशल पूछा गया है, जो मॉडल है वो किसने विकसित किया था? चलिए आपका जो टाइम था वो समाप्त हुआ। राइट आंसर है इसका स्कोनल, ऑप्शन बी स्कोनल इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन बी करेक्ट है, राइट। तो इसमें जो सूचना वर्किंग ग्रुप ने क्या उन्नीस सौ निन्यानवे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवनटीन, क्वेश्चन सेवनटीन है मॉडल सार्वजनिक पुस्तकालय और सूचना सेवाएं अधिनियम के लेखक कौन है? Option A doctor S R Ranganathan, option B K P Sinha, option C Venkatappayya, option D doctor M D Sen. दस सेकंड आपको मिली है क्वेश्चन सेवनटीन का करेक्ट आंसर बताने के लिए। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का राइट आंसर क्या है? राइट आंसर है इसका option C Venkatappayya, option C correct है। चलिए जो बिल जो तैयार हुआ था वो कब तैयार किया गया था? तेईस जून उन्नीस सौ नवासी को तैयार किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, सरस्वती महल पुस्तकालय कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Option A Thanjavur, option B Thiruvananthapuram, option C Hyderabad, option D Vijayawada. दस सेकंड मिली है आपको क्वेश्चन नंबर एटीन का करेक्ट आंसर बताने के लिए। तो क्वेश्चन एटीन का जो सरस्वती महल है पुस्तकालय है वो कहाँ पर स्थित है? तो वो कहाँ पर स्थित है? चलिए आपका जो टाइम था वो समाप्त हुआ। राइट आंसर है इसका तंजावुर, ऑप्शन ए तंजावुर में वो आपका स्थित है। जो तंजावुर कहाँ पर है? ये आपका तमिलनाडु में है। तंजावुर तमिलनाडु में आपका स्थित है। ये सबसे दुनिया में सबसे पुरानी library में से एक है सरस्वती महल पुस्तकालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइनटीन, इंपीरियल पुस्तकालय भारत का पहला पुस्तकालय अध्यक्ष कौन था? Option A John Macfarlane, important है। Option B A D Dickinson, option C W A Borden, option D K M Asadullah Khan. दस सेकंड आपको दी गई है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का करेक्ट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का राइट आंसर क्या है?
चलिए आपका जो टाइम था वो समाप्त हो। राइट आंसर है इसका John MacFarlane, option A correct होगा, जॉन मैकफ्लेन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, खुदा बख्श ओरिएंटल सार्वजनिक पुस्तकालय पटना की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो किस वर्ष में हुई थी? ऑप्शन ए अठारह सौ छिहत्तर, ऑप्शन बी अठारह सौ साठ, ऑप्शन सी अठारह सौ इक्यानवे, ऑप्शन डी अठारह सौ सड़सठ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दस सेकंड का आपको टाइम दिया जाएगा, जल्दी से अपना आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का करेक्ट आंसर क्या है? तो जो खुदा बख्श ओरिएंटल जो पब्लिक library जो कि पटना में स्थापना हुई थी उसकी स्टैब्लिश्ड, तो वो ईयर पूछी गई है किस ईयर में इसे स्टैब्लिश्ड किया गया था। तो वो ईयर क्या है जिसमें स्टैब्लिश्ड हुई थी? अठारह सौ इक्यानवे में ये आपकी स्टैब्लिश्ड हुई थी। पूरी जो डेट है इसकी यानी दिनांक कितनी तारीख को? उनतीस अक्टूबर, उनतीस अक्टूबर अठारह सौ इक्यावन में, इक्यानवे में जो खान बहादुर शाह है, खान बहादुर शाह के द्वारा ये आपकी हुई थी। चलिए कहाँ पर? पटना, जो कि आपके बिहार में स्थापित है। ये लास्ट क्वेश्चन आपका था टेस्ट का। चलिए जो भी बच्चे चैनल पर नए हैं वो चैनल को Subscribe करके रखें, वीडियो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.